ज्योतिष में नौवें स्वामी कब Padhakathipathi और Yogathipathy के रूप में कार्य करते हैं? वैदिक ज्योतिष में नौवें स्वामी की महत्वपूर्ण भूमिका होती है क्योंकि यह हमारे भाग्य, सौभाग्य, धर्म और आध्यात्मिक विकास को नियंत्रित करता है। हालांकि लग्न या लग्न के आधार पर नौवें स्वामी या तो Padhakathipathi के रूप में कार्य कर सकते हैं जो एक कार्यात्मक पापी है, या Yogathipathy जो एक कार्यात्मक लाभकारी है। आइए इन भूमिकाओं का पता लगाते हैं और प्रत्येक कब लागू होती है। Padhakathipathi नौवें स्वामी एक कार्यात्मक पापी बन जाता है जब ये कुछ घरों से जुड़ा होता है, खासकर लग्न प्रकारों के लिए जहां ये लाभकारी और पापी दोनों घरों पर शासन करता है। उदाहरण के लिए कर्क लग्न में जहां बृहस्पति छठे और नौवें दोनों घरों पर शासन करता है, ये चुनौतियां या बाधाएं ला सकता है, खासकर अगर Rahu या Ketu जैसे ग्रहों से जुड़ा हो। दूसरी ओर Yogathipathy नौवें भाव का स्वामी अत्यधिक लाभकारी बन सकता है और शक्तिशाली राजयोग या धर्म कर्म अधिपति योग बना सकता है, खासकर जब ये दसवें भाव के स्वामी के साथ युति करता है। वृषभ या मकर जैसे लग्नों के लिए दसवें भाव के साथ नौवें भाव के स्वामी का यह मिलन व्यक्ति के जीवन के उद्देश्य, करियर की सफलता और आध्यात्मिक संरेखण को मजबूत करता है। संक्षेप में, नौवें भाव के स्वामी का व्यवहार लग्न, अन्य भावों के साथ संबंध और शुभ या अशुभ ग्रहों के साथ युति के आधार पर बदलता है। इस भूमिका को समझकर हम अपने भाग्य और आध्यात्मिक पथ के बारे में गहरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए कृपया हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करें।